हेलो दोस्तों, data recovery सॉफ्टवेयर बहुत सारे लोग ढूंढते रहते हैं। आपके dead Phone, जो भी आपका कंपनी का फ़ोन हो, चाहे वो देख सकते हैं रेडमी का स्मार्टफोन हो, ओप्पो का स्मार्टफोन हो, ये ओप्पो का स्मार्टफोन है, ये सैमसंग का स्मार्टफोन है दोस्तों, ये रियलमी का स्मार्टफोन है। आपके पास किसी भी कंपनी का कोई भी डेड स्मार्टफोन हो, या फिर आपके पास ये देखिए यहाँ पे आपके पास या फिर डेड कोई भी पेन ड्राइव हो, किसी भी कंपनी का पेन ड्राइव हो, अगर आप डेटा रिकवर करना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो आप हमारे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन का डेटा रिकवर कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, चाहे वो कितने साल का डेटा हो, कोई भी डेटा हो, एक एक फ़ोटो, एक एक वीडियोज़ बिल्कुल डेटा रिकवर होगा। चाहे आपके पास हार्ड ड्राइव हो, जैसे देख सकते हैं कि आपके पास कोई भी हार्ड ड्राइव डेड पड़ा हुआ होता है, उसको कैसे यहाँ पे जीवित करना है, कैसे उसमें से डेटा निकालना है, सारा प्रोसेस हम आपको बताएंगे, सिखाएंगे कि कैसे ये सारा काम होता है। लेकिन आज के इस वीडियो में सिर्फ हम बात करेंगे डेड पड़े हुए स्मार्टफोन का, चाहे वो ओप्पो हो, रियलमी हो, वो वीवो हो, किसी भी कंपनी के डेड स्मार्टफोन में जो डेटा फंसा होता है उसको हम कैसे निकालेंगे, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो इसके लिए आपके पास आपका फ़ोन होना चाहिए, साथ में होना चाहिए एक डेटा केबल। जी हाँ दोस्तों, ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके फ़ोन में डेटा है तो उसको निकालने के लिए डेटा केबल हमें बिल्कुल चाहिए ही चाहिए। और उसके साथ हमें चाहिए क्या, देख लीजिए, हमें चाहिए एक कंप्यूटर, डेस्कटॉप, कोई भी हो आपके पास, पुराना हो कोई भी हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। जैसे कि देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास है ये हमारा एक छोटा सा प्यारा सा डेस्कटॉप है। तो ये देख सकते हैं ये हमारा डेस्कटॉप है। तो आपके पास एक डेस्कटॉप होना चाहिए, कंप्यूटर होना चाहिए, जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन का डेटा रिकवर कर सके। साथ में चाहिए एक, देख सकते हैं यहाँ पे क्या चाहिए, एक एक चाहिए डेटा केबल और साथ में चाहिए एक स्मार्टफोन। जी हाँ दोस्तों, आपको चाहिए एक स्मार्टफोन जो डेड पड़ा हुआ है, ठीक है। तो सारा प्रोसेस कैसे करना है, क्या करना है, पूरा हम आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे क्या करते हैं कि अपना जो डेटा केबल है, ये देखिए हमारा यहाँ पे ये डेटा केबल है, तो हम अपना ये एक केबल जो है अपने स्मार्टफोन में, ये जो आपका डेड स्मार्टफोन है उसके अंदर आपको इसको इस तरीके से लगा लेना है। और दूसरा वाला पोर्शन जो है आपको अपने कंप्यूटर में, ये वाला सिस्टम ध्यान से देखिए, ये वाला जो सिस्टम है, मैं फिर से आपको अच्छे से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये वाला सिस्टम जो यूएसबी वाला आप देख रहे हैं, ये आपके कंप्यूटर में लगेगा, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है कि ये दूसरे वाला पोर्शन जो है आपको अपने कंप्यूटर पर लगाना है।
तो हम जो है इसको यहाँ पे लगा रहे हैं और बहुत ही अच्छे से ये सारा प्रोसेस हम आपको समझाएंगे कि कैसे क्या करना है सारा चीज़, ठीक है। तो अब हम इसको अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमारा ये कनेक्ट हो गया है दोस्तों, फ़िलहाल ये जो हमारा ये कनेक्ट हो चुका है और हमारा जो फ़ोन है वो भी देख सकते हैं कि यहाँ पे ये कनेक्टेड है, ठीक है। ये फ़ोन हमारा कनेक्टेड है। तो अब हम इस फ़ोन को नीचे रख देते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये फ़ोन हमारा जो है यहाँ पे कनेक्टेड है केबल से और दूसरा जो है हमारा लैपटॉप से कनेक्टेड है, डेस्कटॉप से, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इसके कंप्यूटर में चलते हैं। कंप्यूटर में सारा प्रोसेस हम आपको सिखाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, दिस पीसी। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे कि कंप्यूटर में क्या प्रोसेस आपको हम यहाँ पे बताने वाले हैं, सिखा रहे हैं। तो सारा चीज़ आपको इसी से मिलता जुलता करना है। दिस पीसी का ऑप्शन है, इस पर आपको लेफ्ट क्लिक करना है और चल जाना है। ये देखिए यहाँ पे सो मोर ऑप्शन में, सो मोर ऑप्शन में जैसे ही आप गए तो नीचे देखिए यहाँ पे क्या प्रोसेस है वो सारा ये देखिए, ये देखिए मैनेज का यहाँ पे ऑप्शन है, तो मैनेज वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेंगे। तो जैसे हमने मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, हमारे सामने कुछ इस तरीके का मैसेज आ जाता है। ये देखिए, ये जो है कंप्यूटर मैनेजमेंट वाला मैसेज यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको दिख गया है। अब हम जाएंगे यहाँ पे क्या, device मैनेजर में, ठीक है। device मैनेजर में यहाँ पे आपको अपना device, जो भी आपका आपका device है, ये सारा कुछ यहाँ पे आपको शो हो रहा है। मैं वन एक्स पे कर लेता हूँ ताकि आपको आई थिंक ये या ये जो है आपको अब अच्छे से दिख रहा। तो आपको क्या करना है, यूएसबी, ये यूएसबी वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, इसको यहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे और ऊपर इस वाले ऑप्शन में जो कंप्यूटर का ऑप्शन दिख रहा है, मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा, ये कंप्यूटर वाला ऑप्शन जो ऊपर में आपको दिख रहा है, इस पर इस तरीके से स्कैन करना है। स्कैन करते ही ये रिफ्रेश होने लगता है, फिर से हम इसको स्कैन करेंगे ये दो बार और ये थर्ड टाइम हम इसको रिफ्रेश करेंगे। अब हम इन सारे ऑप्शन को, जो भी यहाँ पे ये ऑप्शन अभी आपने देखा, ये सारा ऑप्शन हम यहाँ पे इस कंप्यूटर के थ्रू प्रोसेस कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। तो अभी हम क्या करेंगे, इन पूरे प्रोसेस को हम यहाँ पे, ये देखिए आपको कंप्यूटर में दिखा रहे हैं, अब इसको हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे, ये सारा ऑप्शन हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। अब आपको अपना कीबोर्ड उठाना है, ये देखिए हमारे पास कीबोर्ड है, कीबोर्ड अपना उठाना है और कीबोर्ड पे विंडो प्लस आर दबाना है। क्या दबाना है, विंडो प्लस आर. ये देखिए विंडो प्लस आर कैसे आएगा मैं आपको दिखा देता हूँ कीबोर्ड में। ये देखिए इसको कहते हैं विंडो, विंडो प्लस आर आप जैसे ही दबाएंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का बॉक्स ओपन हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके का बॉक्स ओपन हो जाएगा।
है ना, रन वाला ऑप्शन। मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखा सकता था बट मैं लाइव ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। यहाँ पे आपको लिखना है दोस्तों सी एम डी, कुछ इस तरीके का ये मैसेज आपको यहाँ पे टाइप करना है, C M D. C M D type करके आपको इंटर मार देना है। जैसे आप सी एम डी पे इंटर करेंगे आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन दिखाई देगा। ये देखिए, अब यहाँ पे आपको आपका कंप्यूटर का नाम वगैरह दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपको अपना जो फ़ोन है, हमारे पास रियलमी का स्मार्टफोन है तो हम लिखेंगे R E A L M E Realme space, यहाँ पे लिखना है D I S K space P A R T disk part और इंटर करना है। इंटर करने के बाद अब जो सेकंड कमांड है उस पर आपको लिखना है L I S T list P A R T list part. List part में हम क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे फिर से D I S K P A R T और इंटर करेंगे। अब इंटर करने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको येस वाले ऑप्शन पे क्लिक, क्लिक कर देना है। तो जैसे ही येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने ऑटोमेटिक सेकंड पेज ओपन हो जाएगा। और इसको मैक्सिमाइज कर लीजिए। ये देखिए सेम यही वाला ऑप्शन आपके सामने आएगा, डिस्क पार्ट वाला ऑप्शन। तो डिस्क पार्ट जैसे ही आएगा यहाँ पे आपको लिखना है लिस्ट पी ए आर टी और इंटर कर देना है। तो जैसे ही आप लिस्ट पार्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे आपके सामने बहुत सारा कमांड ओपन आएगा। ये देखिए बहुत सारा कमांड आपको यहाँ पे दिखेगा। तो अभी आपको यहाँ पे बहुत ही सावधानी से अपने फ़ोन को यहाँ पे सिंक्रोनाइज करना है, ठीक है। सिंक्रोनाइज करने के लिए आपको क्या करना है, जैसे ही यहाँ पे डिस्क पार्ट का ये वाला ऑप्शन आपको दिखा, अभी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कुछ और बेसिक सा कमांड। तो इस वीडियो में बने रहिएगा, इंटर मारिएगा। डिस्क पार्ट आप जैसे इंटर करेंगे आपके फ़ोन में कुछ हलचल होना शुरू हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपके जो डेड स्मार्टफोन है उसमें कुछ हलचल होना शुरू हो जाएगा। वो कैसे पता चलेगा आपको, यहाँ पे आपका जो फ़ोन होगा, जी हाँ दोस्तों, आपका जो स्मार्टफोन होगा उसमें आपको यहाँ पे कुछ हलचल देखने को मिलेगा। तो अभी आप यहाँ पे इसको हम मिनिमाइज़ करते हैं और इस वाले ऑप्शन को, जो ये वाला ऑप्शन था पहला वाला, इसको हम क्लोज कर देंगे। और अब जो है दिस पीसी में हम जाएंगे। ये देखिए दिस पीसी में अभी तक हमारा फ़ोन जो है शो नहीं हो रहा था, लेकिन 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 दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे ये दिस पीसी पे लेफ़्ट क्लिक करेंगे, पावर ऑप्शन में जाएंगे, मैनेज में जाएंगे, पूरा प्रोसेस देखिए किस किस तरीके से क्या होता है, तो आपको यहाँ पे सारा कुछ समझ में आ जाएगा। डिवाइस मैनेजर में जाएंगे और ये यूएसबी वाला ऑप्शन, इसमें हम इस वाले ऑप्शन को स्कैन करेंगे। ये वाला जो ऑप्शन आप देख रहे हैं इसमें आपको स्कैन करना है। तो जैसे हम स्कैन वाले ऑप्शन पे इस तरीके से क्लिक करेंगे, ये देखिए स्कैन वाला ऑप्शन में क्लिक करते हैं, यहाँ पे नीचे में आपको ये देखिए Realme 5S जो हमारा स्मार्टफोन था वो ऑटोमेटिक आ गया है। और हमारे स्मार्टफोन में जो भी डेटाज होंगे, जो भी फ़ोटोज़ होंगे, वीडियोज़ होंगे, सब यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक देखने को मिल जाएगा। चाहे वो कोई भी पोर्शन हो, यहाँ पे सारा चीज़ आपको दिख जाएगा। तो ये अभी यहाँ पे हमारा स्मार्टफोन डिटेक्ट हो गया है और हमारा जो स्मार्टफोन है, जैसा देख सकते हैं, मैं ये स्मार्टफोन दिखा रहा हूँ, ये यहाँ पे कनेक्टेड है और ये डेड स्मार्टफोन है, इसमें कोई भी किसी भी तरीके का मूवमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अब यहाँ से आप अपने डेड स्मार्टफोन का डेटा जो है निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। ये देखिए यहाँ से आप सारा चीज़ मेमोरी वगैरह सारा चीज़ शो कर रहे हैं कितना जीबी का है। तो यहाँ से आप अपना डेटा दोस्तों निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन हो, मैं इसको क्लोज करके फिर से दिखाता हूँ दिस पीसी, ये देखिए सारा चीज़ आपको फिर से दिख जाएगा Realme 5S। तो दोस्तों आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो, कोई भी डेटा हो, पेन ड्राइव हो, कुछ भी हो, बिल्कुल बेझिझक आप अपने किसी भी स्मार्टफोन का डेटा निकाल सकते हैं। हमारे वीडियो पे आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ें सीखने को मिलेगी, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत हो कमेंट बिल्कुल करें। Thanks for watching and bye bye.